हेलो स्टूडेंट, ये क्वेश्चन आपका यूनिट एंड मेजरमेंट चैप्टर का एग्जांपल नंबर 1.5 है। देखिए ये क्वेश्चन आपका simple pendulum से रिलेटेड है। जो आपका simple pendulum होता है वो क्या करता रहता है, ऑसिलेट करता रहता है, ऐसे आगे और पीछे मूव करता रहता है। लेकिन इस क्वेश्चन में हमें क्या करना है, derive the expression for its time period using method of dimension. Dimension की हेल्प से हमें एक एक्सप्रेशन डिराइव करना है, टाइम पीरियड के लिए एक्सप्रेशन डिराइव करना है। देखिए आपका टाइम पीरियड क्या होता है, टाइम पीरियड ये होता है कि जैसे ये pendulum ने जब ये कंप्लीट एक चक्कर कर देगा ना पूरा, जैसे उसने यहाँ से मूव करना शुरू किया, जब ये वापस यहाँ पे पहुंच जाएगा तो जब उसने कंप्लीट एक ऑसिलेशन किया तो इसमें जो उसने टोटल टाइम लिया होगा उसे टाइम पीरियड बोला जाता है। उसे क्या बोला जाता है, टाइम पीरियड बोला जाता है। तो मुझे इसके लिए एक एक्सप्रेशन डिराइव करना है, derive the expression for its time period using method of dimension. लेकिन डायमेंशन की हेल्प से हमें इस एक्सप्रेशन को डिराइव करना है। देखिए सबसे पहले इस क्वेश्चन में लिखा क्या है, यहाँ पे लिखा है कि आपका जो pendulum है, suppose that the period of oscillation, period of oscillation मतलब टाइम पीरियड की बात कर रहा है, जो इसने ऑसिलेशन किया, पूरा एक ऑसिलेशन किया है, उसका जो टाइम पीरियड होता है वो किन किन चीजों पर डिपेंड करता है। देखिए suppose that the period of oscillation of the simple pendulum depend on its length, एक तो लेंथ पे डिपेंड करता है, एक mass of bob पे डिपेंड करता है, एक acceleration due to gravity g पे डिपेंड करता है। तो देखो एक तो ये जो स्ट्रिंग है, ये जो स्ट्रिंग है simple pendulum का, इसका लेंथ एल दे रखा है, ये जो बॉब है इसका mass m दे रखा है, और दूसरा acceleration due to gravity g पे भी डिपेंड करता है। ठीक है, acceleration due to gravity g आपने क्लास नाइन्थ में पढ़ा होगा, इसका वैल्यू कितना होता है, 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। इसलिए भी ये देखो यहाँ acceleration due to gravity g इसलिए आ गया क्योंकि ये जो pendulum है, ये जो pendulum मूव, मूव करता रहता है, किसकी वजह से मूव करता रहता है, under the action of force of gravity. तो अगर force of gravity होगा तो acceleration due to gravity g भी यहाँ पे एक्ट कर रहा होगा। अब देखो सबसे पहले जो जो चीजें गिवन है वो हम लिख देते हैं। यहाँ पे लिखा है जो टाइम पीरियड है वो किन किन चीजों पे डिपेंड करता है, लेंथ पे डिपेंड करता है, mass पे डिपेंड करता है, acceleration due to gravity g पे डिपेंड करता है। तो ये किन पे डिपेंड करता है, एक डिपेंड ऑन, एक तो लेंथ पे डिपेंड करता है, mass पे भी डिपेंड करता है और acceleration due to gravity g पे भी डिपेंड करता है। तो देखो हम इसे सिंपली ऐसे लिख सकते हैं कि time period depends on length, mass and acceleration due to gravity g. अब देखो मुझे इसके लिए एक एक्सप्रेशन बनाना है, टाइम पीरियड के लिए एक्सप्रेशन बनाना है कि इसने जो वन कंप्लीट ऑसिलेशन किया है उसमें कितना टाइम लिया, टोटल कितना टाइम लिया, तो उसे कैपिटल टी लिखा जाता है। तो देखो इससे आगे क्या करेंगे, हमें क्या करना है, ये जो लेंथ है इसके ऊपर एक पावर रेज्ड करनी है, मतलब इनके ऊपर क्या पता मे भी कुछ पावर्स हो, पावर टू हो, क्या पता यहाँ पे पावर वन हो, यहाँ पे पावर थ्री हो, कुछ ना कुछ पावर हो सकती है इनके ऊपर। तो मैंने यहाँ पावर लिख दी ए बी सी। अब देखो इससे आगे इसे कैसे सॉल्व करते हैं, ये आपका प्रोपोर्शनैलिटी का साइन है जो ये ये बता रहा है कि ये टाइम पीरियड किन किन चीजों पे डिपेंड कर रहा है। तो देखो इस प्रोपोर्शनैलिटी के साइन को मुझे हटाना होता है, तो जब मैं इसे हटाऊंगा तो मुझे यहाँ पे क्या चेंजेस करने पड़ते हैं, यहाँ पे इक्वल का साइन बनाना पड़ता है और एक कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी यहाँ पे पुट करना पड़ता है। ठीक है, फिर उसके बाद आपको इसे एल की पावर ए, एम की पावर बी, जी की पावर सी इस तरीके से लिख देना है। ठीक है, हर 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 जगह जब भी आप कोई एक्सप्रेशन डिराइव कर रहे होंगे ना, तो आपको ऐसा जब भी प्रोपोर्शनैलिटी के साइन को हटाना पड़ता है तो आपको यहाँ पे इक्वल का साइन बनाना पड़ता है और एक कांस्टेंट बनाना पड़ता है। देखिए आपको पता भी होगा, जैसे आपका एरिया ऑफ सर्कल का फॉर्मूला क्या होता है, area of circle pi r square होता है ना, तो ये आर क्या होता है, रेडियस ऑफ सर्कल होता है। सर्कल का जो एरिया होता है किस चीज पे डिपेंड करता है, रेडियस पे डिपेंड करता है। लेकिन यहाँ पे एक कांस्टेंट भी आ जाता है, तो इस कांस्टेंट की वैल्यू किसके बराबर होती है, 3.14 के बराबर होती है। तो यहाँ पे जो टाइम पीरियड है, मे बी ये भी हो सकता है कि क्या पता ये किसी अदर फैक्टर्स पे भी डिपेंड कर रहा हो, तो इसीलिए यहाँ पे कांस्टेंट के आ जाता है, ठीक है। अब देखो, देखो इससे आगे हम क्या करेंगे, इससे आगे हमें क्या करना है, हमें जो है इस टाइम पीरियड का डायमेंशनल फॉर्मूला निकालना है, लेंथ का डायमेंशनल फॉर्मूला, मास का dimensional formula, acceleration due to gravity g का यहाँ पे डायमेंशनल फॉर्मूला लिखना है। तो देखो जो टाइम पीरियड का जो डायमेंशनल फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, हमेशा याद रखना डायमेंशनल फॉर्मूला कैसे लिखा जाता है, ऐसे ब्रैकेट बनाया जाता है और यहाँ पे capital M capital L capital T लिखा जाता है, ठीक है। यहाँ पे आपको टाइम पीरियड का डायमेंशनल फॉर्मूला लिखना है। तो देखो टाइम जो टाइम होता है, टाइम का जो यूनिट होता है क्या होता है, सेकंड होता है। आपको पता होगा टाइम का जो यूनिट होता है सेकंड होता है। सेकंड किस चीज को इंडिकेट करता है, टाइम को इंडिकेट करता है। तो यहाँ पे टाइम क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा। बाकी यहाँ पे पावर्स क्या आ जाएंगी, जीरो आ जाएंगी, ठीक है। अब देखो इससे आगे कैसे करेंगे, ये जो के है ये तो आपका कांस्टेंट है, ये कोई फिजिकल क्वांटिटी नहीं है। देखिए आपका लेंथ फिजिकल क्वांटिटी है, मास फिजिकल क्वांटिटी है, acceleration due to gravity एक फिजिकल क्वांटिटी है, टाइम पीरियड भी एक फिजिकल क्वांटिटी है। तो इनके हम डायमेंशनल फॉर्मूले यहाँ पे लिखेंगे, लेकिन ये जो के है ये आपका कांस्टेंट है, इसका डायमेंशनल फॉर्मूला नहीं होता है। तो फिर मुझे यहाँ पे क्या करना है, इस लेंथ के लिए डायमेंशनल फॉर्मूला लिखना है। तो आपको अगेन क्या करना है, यहाँ पे एम एल टी इस तरीके से लिख देना है। तो लेंथ क्या होता है, लेंथ क्या होता है, लेंथ का जो यूनिट होता है, एसआई यूनिट होता है, वो क्या होता है, मीटर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो मीटर, मीट, मी, मी, लेंथ को मेजर करने के लिए किस चीज का यूनिट यूज किया जाता है, मीटर यूज किया जाता है। तो यहाँ पे ये एल है ना, यहाँ पे एल आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा पावर वन, यहाँ पे जीरो और यहाँ पे जीरो, और ये जो पावर ये क्या है, ए है ना, यहाँ पे ए लिख दीजिए इस तरीके से। तो ये लेंथ का डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया। अब देखो यहाँ पे मुझे मास का डायमेंशनल फॉर्मूला लिखना है, तो यहाँ पे capital M capital L capital T लिख दीजिए। मास है, ये लेंथ है, ये टाइम है। तो मास का डायमेंशनल फॉर्मूला क्या हो जाएगा, यहाँ पे एम के ऊपर पावर वन लिख दीजिए, ये जीरो हो जाएगा और ये भी जीरो हो जाएगा। अब देखो ये, ये क्या हो गया आपका मास का डायमेंशनल फॉर्मूला हो गया। अब देखो इसके ऊपर क्या है, पावर बी है, तो यहाँ पे भी पावर बी लिख दीजिए। अब देखो ये acceleration due to gravity G, G है, तो इसका जो डायमेंशनल फॉर्मूला होता है एम एल टी लिखिए यहाँ पे। अब देखो acceleration due to gravity g का जो एसआई यूनिट होता है वो क्या होता है आपका, मीटर पर सेकंड स्क्वायर होता है। तो मीटर को हम किस, मीटर जो होता है किस चीज को इंडिकेट करता है, लेंथ को इंडिकेट करता है। तो यहाँ पे पावर वन आ जाएगा क्योंकि मीटर के ऊपर भी पावर वन है। सेकंड किस चीज को इंडिकेट करता है, टाइम को इंडिकेट करता है, तो सेकंड के ऊपर निगेटिव टू पावर है, तो यहाँ पे भी निगेटिव टू आ जाएगा और यहाँ पे मास के ऊपर जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो देखो इसके ऊपर यहाँ पे जी के ऊपर पावर सी है ना, तो इसके डायमेंशनल फॉर्मूले के ऊपर भी क्या आ जाएगा, यहाँ पे सी आ जाएगा। अब देखो इसे आगे कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ पे आपका ये आपका m की पावर जीरो, l की पावर जीरो, t की पावर वन ऐसे लिख दीजिए, इसे आगे सॉल्व कीजिए। देखो यहाँ पे पावर जीरो है, यहाँ पे पावर a है, तो जीरो इंटू ए क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। वन इंटू ए क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। जीरो इंटू ए फिर अगेन क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। फिर इसे भी इसी तरीके से सॉल्व कीजिए, वन इंटू बी क्या हो जाएगा, B, zero into B zero, और ये भी जीरो हो जाएगा आपका। फिर इसे सॉल्व कीजिए, ये जीरो इंटू सी कितना हो जाएगा, zero, one into C C हो जाएगा, minus two into C minus two C हो जाएगा। अब देखो इसे आगे कैसे सॉल्व करेंगे, m की पावर जीरो, l की पावर जीरो, t की पावर वन, और देखो यहाँ पे क्या है, ये m की पावर जीरो है, m की पावर b है, m की पावर जीरो है, तो ये पावर्स क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी। तो यहाँ पे m लिखा और ये देखो zero plus B plus zero क्या हो जाएगा, b हो जाएगा। फिर ये l, l, l है तो इनकी पावर्स को क्या कीजिए, ऐड कर दीजिए। तो यहाँ पे a लिखा है, यहाँ पे जीरो लिखा है, यहाँ पे c लिखा है, तो ये a plus सी हो जाएगा। अब ये टाइम पीरियड है तो यहाँ पावर जीरो है, यहाँ पावर जीरो है, यहाँ नेगेटिव टू सी है, तो यहाँ पे जब हम इन पावर्स को ऐड करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, नेगेटिव टू सी आ जाएगा। अब देखो हमें क्या करना है, यहाँ पे इक्वल का साइन है, बस कुछ नहीं करना। अब हमें ये जो मास के ऊपर पावर है, यहाँ पे मास के ऊपर पावर है, तो इन्हें कंपेयर करना है। तो b is equal to क्या हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो जाएगा। अब लेंथ के ऊपर जो पावर है, लेंथ के ऊपर जो यहाँ पे पावर है, इन्हें कंपेयर करना है, तो a plus C is equal to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे टी के ऊपर नेगेटिव टू सी है, टी के ऊपर यहाँ वन लिखा है, तो यहाँ पे आपको लिखना है क्या लिखना है, one is equal to negative two C, यानी कि negative two C is equal to one हो जाएगा। अब देखो बी इज इक्वल टू तो जीरो आ गया। अभी हमें यहाँ पे जब मैं इसे आगे सॉल्व करूंगा तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका c is equal to negative one upon two, ये सी हो गया आपका नेगेटिव वन अपॉन टू। तो हमें ए का भी बी का भी वैल्यू मिल गया, सी का भी वैल्यू मिल गया। अभी मुझे ए भी फाइंड करना है, तो यहाँ पे a plus C is equal to क्या लिखा हुआ है, ये जीरो लिखा हुआ है, तो ये ए प्लस सी का वैल्यू कितना है, नेगेटिव वन अपॉन टू, यहाँ negative one upon two put कीजिए इज इक्वल टू जीरो, तो ए इज इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका वन अपॉन टू हो जाएगा। तो देखो हमें ए का भी वैल्यू मिल गया, बी का भी वैल्यू मिल गया, सी का भी वैल्यू मिल गया, बस उसे यहाँ पुट कर देना है, इस फॉर्मूले में पुट कर देना है, तो हमें एक्सप्रेशन मिल जाएगा। तो time period is equal to, ये के है, यहाँ के को लिखिए, ये एल के ऊपर पावर क्या है, ए है, तो ए का वैल्यू कितना है वन अपॉन टू, तो यहाँ पे वन अपॉन टू लिख दीजिए। ये एम के ऊपर पावर क्या है, बी है, तो बी का वैल्यू कितना है, जीरो आ रखा है यहाँ पे, तो यहाँ पे जीरो लिख दीजिए। ये जी के ऊपर पावर सी है, तो ये जी के ऊपर सी का वैल्यू कितना है, नेगेटिव वन अपॉन टू, तो ये नेगेटिव वन अपॉन टू हो जाएगा। देखो इसे कैसे सॉल्व करेंगे आगे, यहाँ के लिखा, एल की power one upon two, M की पावर जीरो का मतलब क्या होता है, वन होता है, ठीक है। कोई भी फिजिकल क्वांटिटी है या को, कोई, को, कोई भी नंबर है, उसके ऊपर अगर पावर जीरो होता है तो उसका मतलब क्या होता है, वन होता है। तो एम की पावर जीरो का मतलब तो वन हो गया, तो ये कहाँ आ जाएगा, जी की power negative one upon two कहाँ आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, ठीक है, ये पॉजिटिव बन जाएगा। अब देखो इसे हम आगे कैसे करेंगे, ये time period is equal to K, ये अंडर रूट एल, अरे ये एल की पावर वन अपॉइंट टू को मैं अंडर रूट एल लिख सकता हूँ, इसे मैं अंडर रूट जी लिख सकता हूँ। तो ये फाइनली क्या हो जाएगा आपका T is equal to K under root L upon G. अब देखो ये जो के होता है ना, ये आपका कांस्टेंट होता है, तो एक्सपेरिमेंटली के का जो वैल्यू है वो टू पाई के इक्वल होता है। जो के का जो वैल्यू होता है वो एक्सपेरिमेंट में ये पाया गया कि जो के का जो वैल्यू होता है वो टू पाई के बराबर होता है। तो ये फाइनली जो एक्सप्रेशन है ये आपका डिराइव हो जाता है, टाइम पीरियड का जो एक्सप्रेशन होता है वो होता है two pi under root L upon G होता है। देखिए यहाँ पे तो हमने एक्सप्रेशन डिराइव किया, लेकिन इससे रिलेटेड कोई न्यूमेरिकल नहीं है इस चैप्टर में। एक्चुअल में ये आपका जो ऑसिलेशन चैप्टर का टॉपिक है, ये तो आप, ये ऑसिलेशन चैप्टर तो आप तब पढ़ेंगे जब आपके एनुअल के एग्जाम आ रहे होंगे, उस समय पढ़ेंगे, तो लास्ट में पढ़ेंगे। ये ऑसिलेशन का चैप्टर आपका लास्ट में अभी, लेकिन यहाँ पे हमें जस्ट इस इक्वेशन को डिराइव करना था। मतलब हम डायमेंशनली कोई इक्वेशन भी डिराइव कर सकते हैं, डायमेंशन मेथड की हेल्प से हम इक्वेशन भी डिराइव कर सकते हैं। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। अब देखिए बच्चों, मैंने आपको एक लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहां पे आपको यूनिट एंड मेजरमेंट चैप्टर के सभी टॉपिक्स वहां पे अवेलेबल होंगे, वहां से आप यूनिट एंड मेजरमेंट चैप्टर के सभी टॉपिक्स पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो ये टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। Okay bye.